Hi everyone, a very warm welcome to all of you at Tandon classes. So this is Yashika Tandon presenting you a very important lecture based on SSC CHSL Tier First papers. तो ये जो आपका पेपर है बेसिकली हमने थ्री पेपर्स जो हैं अभी तक डिस्कस कर लिए हैं, तो ये आपका फोर्थ पेपर है जो अभी हम डिस्कस करने वाले हैं। और ये पेपर आपका थर्टीन्थ ऑफ अक्टूबर 2020 को हुआ हुआ है। अभी हमने जितने भी पेपर्स डिस्कस किए हैं वो आपके ट्वेल्थ और थर्टीन्थ के ही किए हैं। पिछला पेपर जो मैंने डिस्कस किया था वो आफ्टरनून शिफ्ट का था, थर्टीन्थ ऑफ अक्टूबर का। अब जो मैं डिस्कस करने वाली हूँ वो इवनिंग शिफ्ट का पेपर है। चलिए आज का पेपर जो है हम बात करते हैं। तो सबसे पहला जो यहाँ पर क्वेश्चन आता है पेपर का, देखिए, which Indian mountains looks like a giant pyramid, right, and has a flat summit area and two peaks. तो यहाँ पर आ, आपको बताना है कि इनमें से कौन सा ऐसा माउंटेन है जिसके जायंट पिरामिड और फ्लैट समिट एरिया है with with in a two peaks. तो यहाँ पर जो राइट हमारा आंसर आता है वो आपका आएगा कमित, ठीक है। ये जो हाईएस्ट माउंटेन है कहाँ पर है आपको पता होना चाहिए, गढ़वाल रीजन में, ठीक है। ये है कहाँ पर, उत्तराखंड में। इसी के साथ साथ आपको एक और चीज़, ये सेकंड हाईएस्ट माउंटेन पीक है वहाँ की। फर्स्ट अगर आपसे पूछा जाए हाईएस्ट माउंटेन पीक वहाँ की कौन सी है तो वो है नंदा देवी। नंदा देवी जो है उत्तराखंड की आपकी हाईएस्ट पीक है। ये आपकी चमोली डिस्ट्रिक्ट पे उत्तराखंड पे पड़ती है। तो इसकी अपीयरेंस कुछ इसी तरीके से है, वही सीधा का सीधा क्वेश्चन जो है आपसे पूछा गया। इसी तरीके से आपको बाकी के भी बा, बाकी के माउंटेन्स के बारे में भी जानकारी होनी चाहिए, तो उनके बारे में मैं थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन आपको बता देती हूँ। तो जो आपका मोमस्तोंग कंगरी है, ठीक है, ये भी हाईएस्ट पीक है। और अगर हम देखें कहाँ पर पड़ती है, लद्दाख रीजन के पास ये पड़ती है, नियर इंडिया, जहाँ पर चाइना का बॉर्डर पड़ता है। फर्दरमोर आगे नंदा देवी के बारे में बात करते हैं। ओवरऑल अगर देखा जाए second highest mountain in India after the Kanchenjunga, please remember that. ये फर्स्ट पे आता है और ये सेकंड हाईएस्ट है, और आपको पता ही है ये उत्तराखंड के पास हो गई। थर्ड हमारे पास जो आपका पूछा गया था वो ऑप्शन में सलतारो कंगरी था, ये भी आपका हाईएस्ट पीक है। सलतारो माउंटेन्स भी इनको बोलते हैं, है कहाँ पर ये, काकोवार काकोराम रेंज के पास, यानी कि लद्दाख के पास। तो ये याद रखना इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखिए, which one of the following temples has the Panchayatana style of architecture. India में बहुत सारे ऐसे टेम्पल्स हैं जिनका ये आर्किटेक्चर जो है ये स्टाइल फॉलो किया गया है। इनमें से एक है दशवत्रा टेम्पल, ठीक है। पंचयातना स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर जो है ये इस आ, इनका बना हुआ है। उसी तरीके से अगर आप देखोगे आ, ये जो है आपका उत्तर प्रदेश की साइड पड़ता है ये टेम्पल। काशी विश्वनाथ टेम्पल भी काफ़ी फेमस टेम्पल है, वाराणसी में है, also known as a golden temple dedicated to the Lord Shiva. और औरंगज़ेब जो कि मुगल एम्पायर के सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट मुगल एम्पायर में से इनके टाइम पर एक था, सबसे ज़्यादा अगर इंडिया में मुगल एम्पायर फैला था तो इन्हीं के टाइम पर था। 1585 में किंग तोडरमल ने काशी विश्वनाथ टेम्पल को रीबिल्ड किया था और he he is considered to be the one of the Akbar nine gem, but on the orders of the Aurangzeb in 1669 इस टेम्पल को कम्प्लीटली डिमोलिश कर दिया गया था और यहाँ पर मॉस्क्यू बनाया गया था। तो यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि एक्चुअली क्या थे, जो औरंगज़ेब थे वो बेसिकली आपके दूसरे रिलीजन को इतने ज़्यादा रिस्पेक्ट नहीं करते थे। He is not a religious tolerance person. तो इनके टाइम पे बहुत सारे ऐसे हिंदू टेम्पल्स हैं जिनको डिमोलिश किया गया था, तो काशी विश्वनाथ टेम्पल इनमें से एक था। तो यही आपको बताना था। याद करने की वैसे कोई ज़रूरत नहीं है खासली, बट पता होना चाहिए, इसके पीछे स्टोरी है, तो मैंने सोचा आपको मैं इसके साथ एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी दे दूँ। Which player became the first Indian brand ambassador of La Liga, the top tier of the Spanish football in December 2019? Sachin Tendulkar, Mahendra Singh Dhoni, Rohit Sharma, Virat Kohli. आपको जान के हैरानी होगी जो ला लीगा है ये आपकी एक स्पोर्ट्स यानी कि स्पेनिश फुटबॉल क्लब है, और जो रोहित शर्मा है जिनको इनके ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है वो नॉन फुटबॉलर है, राइट। तो ये पहले ऐसे ब्रांड एम्बेसडर बने हैं जो basically he becomes the first non footballer in the league 19 years old history में। तो Rohit Sharma will be the right answer, जैसे मैंने आपको अभी बताया। अगला question, on which date Indian National Congress pass the resolution of the Purna Swaraj total independence at the Lahore session. अब ये जो पूर्ण स्वराज की मांग है इसका मतलब क्या है, कंप्लीट इंडिपेंडेंस। तो nineteen twenty, uh, twenty six of January 1929 में लाहौर का सेशन होता है जिसमें, अ, जो है कांग्रेस लीडर्स के द्वारा जो है ये शपथ ली जाती है कि हमें कंप्लीट इंडिपेंडेंस जो है वो चाहिए। तो ये 26 जनवरी 1929 को है। ये डेट काफ़ी इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर आप पॉलिटी में भी देखोगे तो हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसको अडॉप्ट कब किया गया था, 26 ऑफ नवंबर उन्नीस सौ नाइनटीन फोर्टी नाइन को। बट 26 ऑफ जनवरी 1950 को इसको इफेक्ट में लाया गया था, राइट। तो ये 26 जैन इसीलिए हम कहते हैं कि इंपॉर्टेंट है, that is why 26 Jain को उन्होंने इफेक्ट में लेकर आए थे। तो third will be the right answer because of this day, क्योंकि हिस्ट्री में इसका पूर्ण स्वराज की मांग हमने इस दिन की थी। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्लीज रिमेंबर that. अगला क्वेश्चन आता है, which scientist arrange the periodic table of elements in the order of increasing atomic mass. Periodic table जो है केमिस्ट्री में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। पीरियोडिक टेबल में जो है एलिमेंट्स को उनके एटॉमिक मासेस के अकॉर्डिंग, उनकी प्रॉपर्टीज़ के accordingly metals and non metals को ऑर्गेनाइज किया गया है। तो ये कौन थे? तो ये आपके मेंडलीफ थे जिन्होंने ऐसा किया। तो यहाँ पर जो राइट आंसर आएगा वो क्या आएगा, third, Dmitri Mendeleev will be the right answer. It included, uh, 63 known elements और इनको अरेंज किया था according to the increasing atomic weight. Please remember that increasing atomic weight, ठीक है जी, तो ये याद रख लेना।
उसी तरीके से what is a chemical name of oil of vitriol, इसका केमिकल नेम क्या है ये पूछा गया है। इसको सल्फ्यूरिक एसिड भी बोला जाता है, कई बार हम इसको सल्फ्यूरिक एसिड भी बोलते हैं, कई बार इसको इसी तरीके से भी लिखा जाता है सल्फ्यूरिक एसिड, और कई बार इसको इस तरीके से भी लिखा जाता है। तो दोनों के दोनों एक ही हैं, कंफ्यूज मत होना। तो यहाँ पर fourth will be the right answer. इसको विट्रॉयल बोला जाता है। ये एक तरीके का मिनरल एसिड है जो बेसिकली आपका कंपोज होता है किस किस से, सल्फर, ऑक्सीजन एंड हाइड्रोजन से। विद द मॉलिक्यूलर फार्मूला इसका क्या होगा, एच टू एस ओ फोर होगा। ये विकिपीडिया से ली हुई इन्फॉर्मेशन है, तो सोर्स इसका विकिपीडिया है, मैंने मेंशन कर दिया है। अब आपको एक इसके बारे में एक चीज़ याद रखनी है, वो ये है कि ये सल्फ्यूरिक एसिड है, इसको ये बोला जाता है, और सल्फर, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का है, जैसे कि आप इसके फॉर्मूले में भी देख पा रहे हो, राइट। और ये ऐसा लिक्विड है जो कि सॉल्यूबल है वाटर में और कलरलेस होता है। बस इतना याद रख लेना, इससे ज़्यादा एग्जामिनर कोई खास आगे क्वेश्चन इसमें जनरल साइंस में नहीं पूछ सकता। अगला क्वेश्चन हमारे पास आता है, in D A S D what is the full form of A. तो डी ए एस डी है क्या, इसको बोलते हैं डायरेक्ट असेस स्टोरेज डिवाइस, ठीक है। डैश डी भी इसको प्रोनाउंस किया जाता है। ये एक तरीके का ऐसा पेरिफेरल स्टोरेज डिवाइस है जो आपका डायरेक्टली एड्रेसेबल होता है, मतलब आप इजीली इसको, जैसे आपका कंप्यूटर जो है, ये कंप्यूटर में से क्वेश्चन आया हुआ है, आप सपोज करो कि जैसे आप डायरेक्टली किसी चीज़ को असेस कर सकते हो, किसी भी लोकेशन को, मेमोरी लोकेशन को। जैसे यहाँ पर मेरे पास टेबल पे एक बुक पड़ी है, मैं डायरेक्टली इसको उठा सकती हूँ। अगर दूर पड़ी होगी तो मुझे जो है डिफरेंट जो है अप्रोच अपनानी पड़ेगी। वैसे ही कंप्यूटर्स में भी बहुत सारी टर्म यूज होती हैं। तो डी ए एस डी एक तरीके की मैग्नेटिक डिस्क आप कह सकते हो जो डायरेक्टली असेसिबल होती है। तो यहाँ पर डी का मतलब क्या है, डायरेक्ट, ए का मतलब क्या है असेस, एस का मतलब क्या है स्टोरेज, और डी का मतलब क्या है डिवाइस। तो यहाँ पर असेसिबल है कि असेस आएगा, तो यहाँ पर आएगा assess. Please remember that, third will be the correct answer, right. अगला क्वेश्चन करते हैं, which festival marks the beginning of the Tibetan new year. इनमें से कौन सा है जो आपका बिगिनिंग जो है तिब्बतन न्यू ईयर, तिब्बतन आपको पता लग गया तिब्बत वाली साइड, तो लोसार वहाँ पर जो है एक फेस्टिवल है जो बिगिन करता है तिब्बतन ईयर, तिब्बत यानी कि चाइना, यानी कि चाइनीज़ का न्यू ईयर। तो यहाँ पर Losar festival will be the right answer. इसी तरीके से तिब्बत में बहुत सारी रिवर्स जो है वो ओरिजिनेट करती हैं, इनमें से कौन कौन सी, जैसे कि इंदस, आपको पता होना चाहिए इंदस की बहुत ही इंपॉर्टेंट जो ट्रिब्यूटरी है वो आपकी कौन सी है, सतलुज, मानसरोवर लेक तिब्बत, राइट। ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट गाइस।
अगला question, when was the Rajiv Gandhi Khel Ratna award instituted? जो राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड है इसको इंस्टीट्यूटेड जो है वो कब किया गया था? सो, ये आपका हुआ था 1991 टू 1992, ठीक है, क्योंकि राजीव गांधी उस वक्त एशियन गेम्स के जो है हेड थे, तो मतलब वहाँ की कमेटी में इंक्लूडेड थे, that is why ये जो अवार्ड है तभी से आपका स्टार्ट हुआ था। तो उसके पीछे भी एक बहुत बड़ी हिस्ट्री है। चलिए आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Which, which instrument records the waves reaching the surface during an earthquake? इनमें से कौन सा है जो आपका यूज होगा? तो वो है आपका सेस्मोग्राफ। वाई? बिकॉज जो सेस्मिक वेव्स होती हैं उन्हीं के कारण जो है आपका अर्थक्वेक आता है, तो यहाँ पर first will be the right answer. अगला क्वेश्चन हमारे पास आता है, which of the following prominent leader wrote the book Citizen Delhi my life my times? So ये लिखी गई है शीला दीक्षित के द्वारा, Citizen Delhi my life my times. Books are very very important, जो भी करंट अफेयर न्यूज़ में रहती है वो हमेशा बुक्स पूछी जाती हैं। तो जनरली एक साल के पीछे जितनी भी आपकी बुक्स होती हैं आप उनको कर लीजिएगा, उन्हीं में से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। एक बात याद रखिए, लिटरेचर में जो बुक, लिटरेचर जो अवार्ड्स होते हैं, लिटरेरी अवार्ड्स जिनको हम बोलते हैं, उनमें से खासकर ज़्यादा बुक्स पूछी जाती हैं कि किसको जो है बुकर प्राइज़ मिला या कि कौन सी बुक जो है वो न्यूज़ में रही, ऐसे क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो ऐसे क्वेश्चंस आपको करने हैं जब भी आपका एग्जाम आए। आप अभी क्वेश्चन पेपर्स देख रहे हो, इनका एनालाइजेशन ही हो रहा है कि किस तरीके के क्वेश्चंस जो हैं वो आते हैं। अगला question, as per the census 2011 which of the following is the least populous state of India? तो यहाँ पर सेंसस, अ, 2011 के accordingly Sikkim will be the right answer. तो यहाँ पर fourth will be the correct answer, least populous state in India. ठीक है जी, आगे बात करते हैं। In which year did Motilal Nehru and eight other Congress leaders draft a constitution for India? ये कब किया था? ये 1928 का सेशन था। मोतीलाल नेहरू और 8 अदर कांग्रेस लीडर ने कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया को ड्राफ्टेड किया था। तो यहाँ पर second will be the right answer. Please remember that it is a important question again modern history का। Who design the first analog computer in India? Analog computer जो है पहली बार किसके द्वारा डिज़ाइन किया गया था? तो फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक एनालॉग कंप्यूटर जो कि आपके एक लीनियर इक्वेशंस वगैरह सॉल्व कर सकता था, ये डिज़ाइन किया गया था समरेंद्र कुमार मित्रा के द्वारा। आप अगर देखोगे chsl में लगभग दो क्वेश्चंस जो होते हैं वो कंप्यूटर से पूछे जाते हैं, तो कंप्यूटर को भी आपको मिस आउट नहीं करना है। एटलीस्ट आपको कंप्यूटर की जनरल नॉलेज जो है वो होनी चाहिए। आप लूसेंट बुक को या कोई एक वन डे ऐसी बुक जो वन डे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बनी होती है उनको एक बार रिवाइज करके जाइएगा, ताकि आपके चार को चार मार्क्स जो हैं वो सेव हो सकें। आपने हर पेपर में देखा है कि दो क्वेश्चन ज़रूर पूछे गए हैं। 1953 में इसको डिज़ाइन किया गया था, राइट। चलिए आगे बात करते हैं। Which planet is made up of thick white and yellowish clouds of sulphuric acid? तो यहाँ पर Venus will be the right answer. यहाँ पर thick clouds of sulphuric acid पाया जाता है और कंप्लीटली कवर करता है प्लैनेट्स को। यहाँ पर राइट आंसर जो हमारा आएगा Venus, sister planet of the earth.
राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास आता है, what is a provision of article 49 in the constitution of India? Article 49, तो आर्टिकल 49 जो है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया हमें क्या बताता है? Protection of monuments of places and objects of a national importance. तो अगर आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर हमारा second will be the right answer. It's a very easy question, direct question होता है। तो आर्टिकल्स को कैसे याद कर सकते हैं? इंडियन पॉलिटी को समझने की ज़रूरत है। अगर आप इंडियन पॉलिटी को समझोगे, धीरे धीरे पढ़ोगे, बार बार रिवीजन लोगे तो आपको आर्टिकल्स भी याद होने लग जाएंगे। कोई बड़ी बात नहीं है, येस, बट इससे बहुत ज़्यादा आपको रिवीजन करनी पड़ेगी। Repetitive revision is required. Article से सीधा सीधा क्वेश्चंस आते हैं। आप चाहो तो हमारे चैप्टर वाइज प्लेलिस्ट पेपर्स भी, पेपर, मतलब मैंने प्रीवियस ईयर्स पेपर्स सॉल्व किए हैं, आप उसकी प्लेलिस्ट भी देख सकते हो। इसके साथ साथ मैं आपको एक और चीज़, सो इसके साथ साथ आपको एक और चीज़ भी बताना चाहूँगी। हमारे जो है बहुत सारे बैचेस जो हैं अनअकैडमी प्लस पे चल रहे हैं। अगर आप लोग प्रिपेयर कर रहे हो सीजीएल और chsl के लिए, आप सभी मुझे अनअकैडमी प्लस पर भी फॉलो अप कर सकते हो। मैं वहाँ पे टीचर हूँ, लगभग पाँच साल हो चुके हैं मुझे पढ़ाते हुए। तो यहाँ पर फाउंडेशन बैच जो है वो आ रहा है, अभिनय सर भी हैं, इसमें आपको मैथ पढ़ाएंगे, कंप्लीट कवरेज इसमें होगा। Top educators of the countries आपको पढ़ा रहे हैं। अगर आप अभी ये वीडियो देख रहे हैं और आपको लगता है कि आप chsl के प्रिपरेशन नहीं कर सकते हैं तो आप ये बैचेस जो है ले सकते हैं। If you are preparing for stenographer, stenographer के लिए भी हमारे पास बैच है, आईबी के लिए भी हमारे पास टॉप बैचेस जो हैं वो चल रहे हैं। इन बैचेस को आप कैसे ले सकते हो? अनअकैडमी की वेबसाइट आप जब खोलोगे, एसएससी की सब्सक्रिप्शन आप लीजिएगा, वहाँ पर जाकर आपको ये प्राइसेस मिलेंगे one month, three month, six month, twelve months के लिए। आप इन प्राइसेस के ऊपर जो है यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि ये आपके प्राइसेस चल रहे हैं। ये प्राइसेस जो हैं वो अपडेट होते रहते हैं। बट अगर आपको इन प्राइसेस के ऊपर भी डिस्काउंट चाहिए तो आप यहाँ पर यशिका वाईटी जो है इस्तेमाल कर सकते हो। आपको यहाँ पर टेन परसेंट जो है डिस्काउंट मिल जाएगा, यशिका वाईटी, राइट। तो यहाँ पर बारह सौ से आप देख रहे हो आपको प्राइसेस जो हैं वो लेस हो गए हैं। तो ये आपके प्राइसेस कभी भी हाइक कर जाते हैं और रेगुलरली हर मंथ जो है इनमें हमारे कोर्सेज नए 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 आते रहते हैं। साथ ही में अगर आपको कभी दिक्कत होती है कि आपको लगता है कि यार ये क्यों ले हम, क्यों इतने पैसे हम भरे, तो यहाँ पर टॉप एजुकेटर्स, सभी एजुकेटर्स को आप असेस कर सकते हो। सेपरेटली आपको किसी के लिए फ़ीस पे करने की ज़रूरत नहीं है, पहला बेनिफिट। सेकेंड बेनिफिट ये है कि आपको रिकॉर्डिंग्स मिलेगी। थर्ड बेनिफिट ये भी है पीडीएफ के साथ साथ आपका कंप्लीट सिलेबस कवरेज होता है। फोर्थ बेनिफिट ये है कि अगर आपको अभी भी आशंका है तो आप यशिका को सर्च करिए मेरी प्रोफाइल को अनअकैडमी पर, और मेरे द्वारा सुबह मॉर्निंग में साढ़े सात बजे क्लासेस होती हैं, सेवन थर्टी ए एम, वो क्लासेस आप ज्वाइन कर सकते हो।
अदरवाइज आप क्या कर सकते हो कि अगर आपको अभी भी डाउट होता है तो you can message me soul nineteen zero four at the rate soul nineteen zero four. This is my Telegram I D. Telegram अगर आप यूज़ करते हो, एक ऐप है, वहाँ पर इंस्टॉल करो, वहाँ पे आप सर्च करो सोल नाइनटीन ज़ीरो फोर, आपको मेरी एक प्रोफाइल आईडी दिखेगी, वहाँ पर आप मुझे मैसेज कर सकते हो। I will surely, uh, मतलब मैं आपके साथ, आप जो भी डिस्कस करना चाहते हो, जो भी आपको इशू आप मेरे साथ डिस्कस कर सकते हो, हम बात करेंगे इसके ऊपर कि आपको कैसे प्रिपरेशन जो है वो करनी चाहिए, लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, राइट। तो ये हमारे बैचेस हैं, टॉप बैचेस हैं। सीईटी बैच भी जैसे चल रहा है, एटीन्थ ऑफ जैन से स्टार्ट हो रहा है, एग्जाम क्रैकर बैच हो रहा है, और अगर आप देखोगे मास्टर स्ट्रोक बैच हो रहा है, इसमें मैं आपको जो है जनरल साइंस पढ़ा रही हूँ। तो ये सारी आप बैचेस जो हैं वो ले सकते हो। चलिए आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अ, तो अगला क्वेश्चन कहता है in which, uh, language were the Mughal court chronicles written. तो किस लैंग्वेज में लिखा, लिखी, अ, मतलब थे? तो ये पर्शियन लैंग्वेज, अकबर के टाइम पर बहुत ज़्यादा पर्शियन लैंग्वेज फेमस थी। वैसे मुगल्स जो थे वो तर्क, अ, तुर्की थे, टर्किश से बिलोंग करते थे, राइट। तो यहाँ पर fourth will be the right answer. तो ये था आज का हमारा जो पेपर जो हमने डिस्कस किया। पेपर था हमारा thirteenth of October 2020 afternoon shift का। सेकेंडली, अगर आप अनअकैडमी की सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो, again you have to use the code Yashika Y T for the discount. Okay, so ये कॉम्बो ऑफर भी चल रहा है हमारा, ये भी आप ले सकते हो। बाकी आपकी इच्छा। Thank you very much, have a great day.